Good morning everyone. Dear student, as you know, I am Mahesh Das Mahant, your English teacher. Okay. Today we'll see English Grammar Gear Class 2 Chapter 3. प्रिय विद्यार्थियों, प्रिय बच्चों, मैं महेश दास महंत, आपका अंग्रेजी शिक्षक। आज हम कक्षा दो के सीबीएसई पाठ्यक्रम के इंग्लिश का चैप्टर थ्री पढ़ेंगे, जिसका टॉपिक है nouns singular and plural. Okay, nouns singular and plural. Okay, तो डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं Nouns क्या होता है, आप लोगों को पिछले पाठ्यक्रम में, पिछले चैप्टर्स में बता चुका हूँ कि Nouns नेमिंग वर्ड्स होता है। क्या होता है? नेमिंग वर्ड्स। ओके, उसके आगे हम उसका singular और plural क्या होता है उसके बारे में जानेंगे। ओके, singular और plural क्या होता है, तो जैसा कि हम यहाँ यहाँ देख सकते हैं इस लाइन में, let us learn about how plural nouns are formed. We know that noun can be singular or plural. Okay, singular or plural. Nouns are singular if we talk about one person, place, animal, bird or thing. प्रिय विद्यार्थियों, जब हम किसी एक व्यक्ति, एक पर्सन या कोई एक प्लेस या कोई एक एनिमल या कोई एक बर्ड या कोई एक चीज़ या कोई वस्तु के बारे में बात करते हैं जो केवल एक हो, क्या हो, ओनली वन हो, ठीक है। जब कोई चीज़ ओनली वन हो जिसके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं singular नंबर। क्या बोलते हैं? Singular number. Okay, और जब कभी हम we talk, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं वन कार या one girl, one flower, one shirt. Okay, इसका मीनिंग ये हो गया कि यह सब कुछ वन है, मतलब singular मतलब वन चीज़। जब हम किसी एक चीज़ के बारे में बात करेंगे, चाहे कोई एक व्यक्ति हो, कोई एक पर्सन हो, कोई एक एनिमल हो, ओके, या कोई भी एक चीज़ हो, तो उसके बारे में बात करेंगे तो उस, उसको हम singular नंबर बोलते हैं। We use plural nouns when we mean more than one. We usually we usually form the plural of nouns by adding s to its singular form. जब हम एक या एक से अधिक के बारे में बात करेंगे, मोर देन वन, जब हम एक से ज़्यादा के बारे में बात करेंगे, ओके, एक से ज़्यादा वस्तु के बारे में या एक से ज़्यादा व्यक्ति के बारे में या एक से ज़्यादा जगहों के बारे में, प्लेस के बारे में बात करेंगे, या एक से ज़्यादा एनिमल के बारे में बात करेंगे, या एक से ज़्यादा बर्ड के बारे में, या कोई वस्तु या कोई थिंग के बारे में बात करेंगे, तो उसको हम Plural बोलेंगे। क्या बोलेंगे? Plural. अब बात यहाँ पर ये होता है कि जब हम जब हम एक कोई वस्तु लिखते हैं, कोई भी एक चीज़ लिखते हैं, ओके, तो उसको हम यहाँ पर वन कार लिख दिए, वन गर्ल लिख दिए, वन फ्लावर लिख दिए, वन शर्ट लिख दिए। लेकिन जब हम Plural नंबर के बा के बारे में बात करेंगे तो उसको कैसे लिखेंगे, ठीक है, तो उसके लिए कुछ नियम यहाँ पर बताए गए हैं जिसको हम क्रम बाई क्रम जानेंगे। सबसे पहला जनरली रूल तो यह है कि हम किसी भी जो Nouns होता है जिस जो कि singular नंबर है, उसमें हम यस जोड़ते हैं। जनरली हम क्या जोड़ते हैं? यस जोड़ते हैं, जिससे हमको पता चलता है कि ये singular से Plural हुआ है या इसमें एक से अधिक है। ओके, तो आशा करता हूँ इतना समझ में आ गया होगा कि singular नाउन क्या होता है और plural नाउन क्या होता है। ओके, अब हम आगे बात करेंगे कि उसके नियम के बारे में। जैसे यहाँ हम देख सकते हैं कि two cars, many girls, six flowers, six shirt लिखा गया है। सब में पहले एग्जाम्पल की तुलना में सब में एस एस जुड़ा हुआ है। इसका मीनिंग ये हुआ कि इसमें दो, कम से कम दो या दो से ज़्यादा वस्तुएं, चीज़ें हैं। ओके, तो ये तो हो गया कि हम plural नाउन नंबर को, plural nouns को कैसे लिखें। ठीक है, तो सबसे पहले पहला नियम तो हम जान चुके हैं कि किसी भी singular नंबर में नाउन में हम यस जोड़ने पर जनरली वो Plural बन जाता है। ओके, जनरली वो Plural बन जाता है। अब सबसे पहले हम रूल, रूल फर्स्ट के बारे में बात करेंगे। ठीक है, ये रूल फर्स्ट के बारे में बात करेंगे। ठीक है, यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात है, बिल्कुल यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि यदि किसी singular नाउन के लास्ट में, कोई एंड में, ओके, singular नाउन के एंड में यस आया हो या डबल एस आया हो या सी एच आया हो या एस एच आया हो, ओके, या एक्स आया हो या एक्स आया हो, ओके, तो इसको जब हम Plural बनाएंगे तो इस, इसमें हम क्या ऐड करेंगे। यूजुअली ऐसे Nouns जो इनसे एंड होते हैं, जी इनका जो एंड होता है उसमें हम जनरली ई एस जोड़ते हैं। क्या जोड़ते हैं? ई एस जोड़ते हैं। जैसे एग्जाम्पल यहाँ आप देख सकते हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। जैसे बस, ठीक है, बस यह एंड हुआ है एस से, इसमें हम ई एस जोड़ दिए, ठीक है, तो क्या बन गया? बसेस। क्या बन गया? बसेस। सेकेंड वन है, सेकेंड वन है ग्लास, डबल एस आया है, इसमें भी हम ई एस जोड़ दिए। क्या जोड़ दिए? यहाँ देख सकते हैं ई एस जोड़ दिए, ये क्या बन गया? ग्लासेस। ओके, थर्ड वन है मैच, जो कि अंत में सी एच आया है। क्या आया है? सी एच। ठीक है, इसमें भी हम ई एस ऐड कर दिए, क्या बन गया? मैचेस। क्या बन गया? मैचेस। उसी प्रकार से ब्रश, उसमें हम ई एस ऐड कर दिए, ब्रशेस। बॉक्स, इसी प्रकार से इसमें ई एस ऐड कर दिए तो क्या बन गया? बॉक्सेस। ओके, तो इस प्रकार से Singular नाउन को Plural जो है बनाया जाता है। ओके, और जैसा कि यहाँ पर और भी रूल हैं, ठीक है, तो इस रूल को भी देख लेते हैं। सेकेंड रूल क्या है कि यदि किसी singular नाउन के अंत में ओ आया हो, क्या आया हो, ओ आया हो, तो इसको Plural बनाने के लिए हम क्या जोड़ते हैं, उसमें यस जोड़ते हैं। क्या जोड़ते हैं, यस। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं पोटैटो, यस ऐड करेंगे क्या बनेगा, पोटैटोस। टोमेटो, यस ऐड करेंगे क्या बनेगा, टोमेटोज। हीरो, यस ऐड करेंगे क्या बनेगा, हीरोज। मॉस्किटो, यस ऐड करेंगे क्या बनेगा, मॉस्किटोज। ओके, लेकिन।